फिल्म के शुरुवात में हमें एक बड़ी जहाज दिखाई जाती है जिसमें कुछ लोग बाते कर रहे थे कि तब भी उन पर एक भायनक जीब का हमला हो जाता है और देखते ही देखते वो उनकी जहाज को बरबाद कर देता है जिसके बाद ये सीन यही कट हो जाती है अगले सीन में हम कीरा को देखते हैं जो अपनी छोटी नाव पर होती है और लावा में रहने वाले लावा डॉग जिसका नाम ओभी होता है उसे लेकर एटलांटीस आती है एटलांटीस अब बहुत खूपसूरत बन चुका था सभी अपनी लॉकेट की मदद से एटलांटीस क कर समझ जाता है कि ये कोई घुसपेटी है नहीं बलकि उनके दोस्त है उनके साथ मिस्टर वाइटमोर भी होते हैं मिस्टर वाइटमोर उन्हें कहते हैं कि हम सभी तुम्हें यहां मिलने आए हैं अब जब सभी खाना खा रहे होते हैं तो मिस्टर वाइटमोर कहते हैं कि अ सारे हत्यार और राक्षिस बनाएं जो समुंदर में रहकर अट्लांटिस की रक्षा करेंगे पर अब वो अपने नियंतर्ड से बाहर हो गए हैं जिसकी कारण वो तबाही कर रहे हैं कीरा को इससे बहुत बुरा लगता है कि उसकी पिता के बनाय हुए हत्यार से निर्दोश ल कि जो लोग उसके हमले से बच गए उनों ने उसका नाम क्रेकेन रखा है जो प्राचीन समय का एक खतरनाक राक्षिस है जिसके कई सारे हाथ है जो हजार फीट तक लंबे भी होते हैं पर तबी उनकी जहाच पर क्रेकेन का हमला हो जाता है जिसके बाद सभी अपनी सबमरीन पानी में उतार जाते हैं पर माईलो की सबमरीन चालू नहीं होती और वो पानी में गिरते हुए क्रेकेन के मुँ में जाने ही वाले होते हैं कीत अभी वीनी उस राक्षिस के मुँ में बॉम डेटोनेट कर देता है जिसके कारण वो वहाँ से भाग जाता है माईलो और कीरा को विनी और ओर्डरे बचा लेते हैं कीरा उस राक्षस को देखकर समझ जाती है कि ये अटलांटिस का नहीं है समुंदर से बाहर आने के बाद उन्हें पता चलता है कि क्रेकेन ने उनकी जाहच को बहुत नुकसान पहुचाया है जिसके कारण वो सभी पास के एक टापू पर रुखने का तैय करते हैं पर उन्हें कोई अंजान इंसान दूर से देख रहा था जब वो सभी उस टापू पर जाते हैं तो वहां के निवासी उन्हें देखकर अपनी खिड की बंद कर देते हैं जिससे उन्हें अजीव लगता है कि यहां कुछ गडबड है फिर तभी वह इस टापू का मैजिस्ट्रेट एडगर आता है जो उन्हें यहां से जाने को कहता है ये वही इनसान था जो उन्हें चुपकर देख रहा था वोलगत सवाल करता है कि तुम क्रेकें स्टैट क्यों आए हो दरसल क्रेकें स्टैट इस टापू का नाम है और क्रेकें इस सबी जब मिस ऐलिसन के वहाँ जाते हैं तो ऐलिसन उन्हें एक शौकिन जानकरी शेयर करती है कि वॉलगर्ड ने शैतान के साथ सौधा किया था कि वो कभी नहीं मरेगा उसकी चारो और काली शक्ति है जिसके कारण ये पूरा टापू बरबाद हो रहा है जब तक वॉलगर्ड की शक्ति खतम नहीं होगी तब तक ये टापू पहले जैसा नहीं हो पाएगा आगे वो ये भी उन्हें चेतावनी देती है कि तुम वॉलगर्ड से मत उलजना और जितनी जल्दी हो सके यहां से चले जाना अब रहात को सभी वॉलगर्ड का पीछा करने जाते हैं पर कोईरे के कारण वॉलगर्ड उन्हें दिखाई नहीं देता पर तबी उन्हें कुछ रोशनी दिखाई देती है और जब वो आगे बढ़ते हैं तो भागे से खाई में गिरने से जर्स्ट बच जाते हैं और ओर्ड्री अंत समय में गिरने ही वाली होती है कि मॉल समय पर आकर उसे बचा लेता हैं दूसी तरफ वॉलगर्ड ऐलिसन के घर आकर कहता है कि उन्ह सभी का समान जला दो पर वो सभी वहां ही होते हैं जिसके कारण वॉलगर्ड वहां से चला जाता हैं माईलो ऐलिसन को वॉलगर्ड और शैतान की पूरी जानकारी बताने को कहता है। जीस पर वो कहती है कि जब समुंदर की सारी मचलिया एक गायब हो गई थी और टापू के लोगों को खाने की कमी थी तो क्रेकें से सौधा किया गया। उसने टापू के खुशाली के लिए लोगों की आत्मा को ले लिया और जब वो चाहे किसी को भी अपने वश में कर सकता है। अगले सिन में सभी बाहर गुम रहे होते हैं कि तबी एक सीकेट दरवाजा दिखाई देता हैं जीस में प्रवेश करने पर वहां कुछ लोग लकडी के डब्बे को एक जगा जमा कर रहे थे और वालगर्ड भी वही खड़ा था जीसकी आँखे चमक रही थी मानो वो क्रेक और और दम्रेवर्ड को बचाने वहीं वीनी पत्हर को बॉम से तोड़कर उसे घायल कर देता हैं जिससे क्रेकिन वहां से चला जाता है और ऑर्ड्री को बचा लेते हैं आप सभी अपनी चोटी सब्मरीन से क्रेकिन को पकढ़ने जाते हैं पर तब ही वीनी भी जाते हैं आप क्रेकन के मरते ही वॉलवर्ड भी मिट्टी में समा जाती है और अब टापू में फिर से खुशे आ जाती है अब जब शाम को सभी खाना खा रहे होते हैं कि तभी उन्हें डॉक्टर स्वीट का संदेश मिलता हैं कि साउत इसमें कुछ गडबड है इसलिए सभी डॉक्टर स्वीट से मिलने आते जहां डॉक्टर स्वीट उन्हें खतरनाक रेट के बीडियो के बारे में बताता है जिसने मिस्टर सैम पर हमला किया और कीरा को एक लॉकेट देता है जिसमें अट्लांटीस की भाषा लिकी हुई थी मिस्टर सैम कहते हैं कि वो कोई साधरन बेडिया नहीं है उनकी आखे लाल होती है मेरी किस्मत अच्छी थी कि मैं बज गया माहिलो अब मिस्टर सैम से लॉकेट के बार में पूछता है कि ये कहां से मिला जीस पर वो कहता है कि वो लॉकेट मुझे एक मिट्टी के पॉट में मिला अब शायद वो पॉट शेहर के बा से पूछता है कि क्या तुमने मिस्टर सैम की मिट्टी का पॉट देखा है जीस पर दुकान वाला मिस्टर सैम को पागल कहकर सभी को वहां से भागा देता है अब जब सभी गाड़ी से जा रहे होते हैं तब ही एक आदमी उनके सामने से दो बार गुजरता है जिससे उनने क बहुत कुछ सिखाया ता कि हम अपने रिगिस्तान की रक्षा कर सके और जो भी यहां नुकसान पहुचाने या यहां के सीक्रेट जानना चाता है तो यहां के राक्षस भीडिये उनने मार देते हैं जिसके बाद तभी वही भीडिये उन पर हमला कर देते हैं जिसके बाद चकाशी भी वहाँ से गायब हो चुका था उन भीडियो के हमले के कारण उनकी गाड़ी भी खराब हो जाती है पर तब ही कीरा कहती है कि हम फिर से उसी दुकान के पास आगे हैं आप सभी कैनेबी के पास आते क्योंकि उन्हें उस पर शक था कि वो कुछ छुपा रहा है तब ह मोल को उसकी गाड़ी से वही मिट्टी का पॉट मिलता है जिस पर कहने भी कहता है कि ये पॉट मुझे मिस्टर सैम के घर पर मिला था और मिस्टर सैम को ये पॉट एक गुफा में मिला था यदि हम इस पॉट को उसकी जगा रख दे तो शायद ये भीडिये भी इस रेकिस् क्योंकि वहां कई सारे सभ्यताओं की चीजे ती वहां कीरा को उसके पूरो जोकी मूर्ठी दिखाए देती है पर अब कैंज भी अपना असली चैरा दिखाता है दरसल वो यह उन महतवपूर्ण चीजों को चुराने आया है क्योंकि वह अकेला नहीं आ सकता था जिसके कारण उसने इन सबी की मदद ली आप वो वहाँ sleeping gas छोड़कर खूद एक mask लगा लिता है और जब उन्हें होश आता है तो canby ने उन्हें बंदी बना लिया था और वहाँ एक dynamite जलता छोड़कर चला जाता है पर तभी माईलो की रसी काट देता है पर जैसे ही माईलो dynamite को भुजान लिया था अब वहाँ कई भीड़ी आने लगते और केरिन बे को भी अपने जैसा बना देते हैं पर वो भीड़े माईलो और उसके दोस्तों पर हमला करने वाले थे कि तभी माईलो उस मिट्टी के pot को उसकी जगा रख देता है जिसके बाद वहाँ चकाशी पकट होता है और वो इने देखकर समझ जाता है कि ये लोग बुरे नहीं है पर वो उन्हें यहां से जाने को भी कहता है क्योंकि उन्होंने उसका रास जान लिया जिस पर कीरा कहती है कि हमारे पास भी हमारा सीक्रेट है जिस पर चकाशी जवाब देता है कि बताओ मुझे वो क्या है पर चकाशी कीरा का शुक्रिया करता है क्योंकि अट्लांटिस के रक्षक ने उन्हें बहुत कुछ सिखाया है जिसके बाद चकाशी वहां से गायब हो जाता है अब सभी वहां से मिस्टर वाइट मूर के पास आते हैं जो उनसे कहते हैं कि कल रात एक चोर ने मेरा सबसे महत्वप चुका हूँ और मैं दुनिया को खतम कर दूँगा और देखते देखते उस भाले से बिजलिया निकलने लगती है जिसके बाद वो कहते हैं कि मुझे एक इनसान पर शक है जिसका नाम एरिक है उसने एक दिन बहुत बड़ा कैसल खरीदा और उसका नाम एसगर रख दिया ज उस दिनों पहले उसने मुझे फोन करके कहा था कि उसे वो भाला चाहिए पर मैंने उससे मना कर दिया था वो रैगनौरक के बारे में बात कर रहा था कि वो दुनिया को बरबाद कर देगा तबी मायलो को लगता है कि उसने उस भाले के बारे में शेपर्ड की किताब में जलते हैं वहाँ पोचकर उन्हें हेल्स्टॉम का एसगर्ड कैसल हवा में उड़ता दिखाई देता हैं और फिर तभी उन पर एक बर्फ का बना हुआ राक्षस हमला कर देता हैं जिससे उनका प्लेन नीचे क्रैश हो जाता हैं पर भागे से वो सभी बच जाते हैं पर तभी को राक्षस फिर से उन पर हमला करता हैं और अब वीनी उस पर रॉकेट लॉंचर से हमला करके उसका हाथ उड़ा देता हैं पर इससे भी उसे कुछ नहीं होता हैं और वो सभी को जमा कर हेल्स्टॉम के पास लेकर आता हैं जो भाले की बिजलियों से उपर जमवे बर्प को हटाता हैं जिसके बाद माईलो उसे समझाने की कोशिश करता है कि उसे दुनिया को बर्बाद नहीं करना चीए पर हेल्स्टॉम को लगता है कि वो एक शैतान है जिसके कारण वो उस पर हमला कर देता हैं पर कीरा उसे समझाने की कोशिश करती है कि भाले की शक्ती तुमें बरबात कर देगी पर कीरा को हेल्स्टॉम अपनी बेटी ब्रूनहेल्ट समझने लगता है पर इसी मौके में कीरा उसे भाला चीन लेती है और तबी हेल्स्टॉम पर भीडिया हमला कर देता है जिससे कीरा बेहोश हो जाती है अब हेल्स्टॉम माईलो और बाकी पर हमला करके उन्हें एसगर्ट से बाहर निकाल देता है पर वो सभी एक पत्तर से लटक जाते हैं जिसके बाद मोल खुदाई शुरू करता है दूसी तरफ कीरा को होश आता है तो वो ब्रिंडल के कपड़े में होती है कीरा सवाल करती कि उसके दोस कहा है जिस पर वो कहता है कि मैंने उन् हेल्स्टॉम के साथ चली जाती है दूसी तरफ हेल्स्टॉम कीरा को लेकर एक लावा के पास जाता है वोहीं माईलो और बाकी सभी एक दरवाजे को तोड़कर उसका स्केटबूर्ड बनाकर डालान से नीचे उतरने लगते हैं पर तभी उनके पास वही बर्व का राक्षस आ जाता है वीनी उस पर फिर से बॉम फेकता है और अब वो उससे बचकर आगे बढ़ जाते हैं पर वहीं हेल्स्टॉम लावा की मदद से एक और राक्षस को बनाने वाला होता है जिस पर कीरा उसे ऐसा ना करने की विननती करती है जिसके तोरान बाकी सब वहां पहुच ज पर हेल्स्टॉम भाले की मदद से लावे से एक शैतान बना ही लेता है माईलोब हेल्स्टॉम से लड़ने लगता है और इसी बीच वो भाला हेल्स्टॉम से गिर जाता है पर अगनी का बना हुआ राक्षस उस भाले को लेकर वहां से भाग जाता है और बर्फ के राक्षस स और वो भाला उनसे छूट जाता हैं जिसे कीरा तुरन पकड़ लेती है पर अब वो राक्षिस कीरा के तरफ बढ़ रहे होते हैं कि तभी कीरा अपने लॉक्वेट और भाले की मदद से पूरा आजगार्ड कैसल उन राक्षिसों पर गिरा देती हैं जिससे वो दोनों वहीं जाने चाती हूँ ताकि अट्लांटीस की शक्तियों से सर्फेस की उपर के लोगों को भी मदद मिलेगी जिसके बाद कीरा अपने भाले को जमीन पर मारती हैं जिससे अट्लांटीस की राक्षिस फिर से जाग जाते हैं और अट्लांटीस पर सुरक्षा कवज बनकर उसे पर आने के बाद धरती पहले से और भी सुंदर हो गी है और इसी हैपी एंडिंग के साथ ये मूवी नहीं समापत हो जाती है आशा है आपको मेरी एक्स्पिनेशन पसंद आई यदि हाँ तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सकाइब करके सपोर्ट करना न मिलते हैं अगले एक्स्पिनेशन वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद दोस्तों